अगर तीस दिनों के अंदर में आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाता है और समय रहते आप आके ज्वाइन कर लेते हैं, तब तो आपको आपका ज्वाइनिंग माना जाएगा, अन्यथा आपका ज्वाइनिंग रद्द हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
ज्वाइनिंग लेटर में ये चीज़ जान लीजिए कि ज्वाइनिंग लेटर में तीस दिनों का ही समय निर्धारित है। अभी जो भी शिक्षक बहाल होंगे उनका ग्रेड पे ज़ीरो रहेगा, शून्य।
हम्म हम्म। अच्छा।
लेकिन उन्हें जो है एंट्री पे के पहला लेवल में पंद्रह हज़ार तीन सौ अस्सी रुपया बेसिक, जिसको मूल वेतन कहते हैं, वो मिलेगा।
हम्म। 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 अच्छा।
नए जो शिक्षक अभी बहाल होके आएंगे उनको में भी हो सकता है कि साल भर भी इंतज़ार करना पड़े पहला वेतन के लिए, क्योंकि सरकार ने कहा है क्या कि जब तक हम उनके सर्टिफिकेट को जांच नहीं लेंगे अच्छी तरह से, तब तक जो है उनको वेतन रिलीज नहीं करेंगे।
हम्म हम्म। अच्छा।
विकलांग और महिला शिक्षकों तक ही जो है स्थानांतरण की सुविधा है।
हम्म। हम्म।
तेईस का जो है समय निर्धारित कर दिया गया है, तो तेईस को जो है सरकार उन लोगों को जो है हाथों में ही ज्वाइनिंग लेटर दे, ताकि वो खुशी खुशी अपने घर जाएं।
हम्म। हम्म।
भेजने का जो है डाक से भेजने वाला भी मुझे थोड़ा सही नहीं लग रहा है।
अच्छा, अभी डाक से भेजा जाएगा जो भी।
जब हाँ, होता क्या है डाक से मिलता भी नहीं है, कभी कभी किसी का जो है डाक में ही गुम हो जाता है।
अच्छा। तो अभी इतना तो हुआ, आपने जाकर के फॉर्म भरा, पंचायत मतलब ब्लॉक स्तर पे जाके फॉर्म भरा, पंचायत स्तर पर जाकर आपने फॉर्म भरा, उसके बाद क्या होगा? जो भी जैसे बच्चे जो सेलेक्ट कर लिए, जिसका डॉक्यूमेंट ले लिया गया है, उसको क्या किया जाएगा? सारे डाक के द्वारा ज्वाइनिंग लेटर भेजा जाएगा उसके रूम पर।
जी जी, डाक के द्वारा ही ज्वाइनिंग लेटर जाएगा, रजिस्टर्ड डाक से।
तो अर्बन एरिया में तो ठीक है, लेकिन रूरल एरिया में जो डाक का स्थिति है, ज, जाता है तो पाँच महीना बाद फ़ोन करता है, वो भी कितना आदमी, आधार कार्ड तो हमारा पहुंचा ही नहीं, कितना आदमी का नहीं पहुंचता है, कितना आदमी का नॉर्मल कार्ड से पहुंचता है, तो कैसे पहुंचाएगा वो?
नहीं, देखिए ज्वाइनिंग लेटर में ये चीज़ जान लीजिए कि ज्वाइनिंग लेटर में तीस दिनों का ही समय निर्धारित है। अगर तीस दिनों के अंदर में आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाता है और समय रहते आप आके ज्वाइन कर लेते हैं, तब तो आपको आपका ज्वाइनिंग माना जाएगा, अन्यथा आपका ज्वाइनिंग रद्द हो जाएगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, अन्यथा ये नियम है तीस दिन का।
हाँ, तीस दिन का समय निर्धारित है, सरकार ने निर्धारित कर रखा है, तीस दिनों के अंदर में आपको योगदान करना है विद्यालय में,
अगर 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 माना कि डाक ने हमको नहीं पहुंचाया तब फिर क्या होगा?
तब तो आपका ज्वाइनिंग गया, रद्द हो गया वो।
तो कमी तो भाई हमारे में नहीं ना थी, कमी तो उन डाक में, डाक सेवा में थी।
तो इसीलिए हम कह रहे हैं ना कि उनको हाथों हाथ ज्वाइनिंग लेटर दे सरकार।
अच्छा।
डाक से पहुंचने में किसी को मिले नहीं मिले, आपने बताया अभी कि जो है हमारा ही जो है आधार कार्ड छः माह बाद मिला, तो वो मिल भी नहीं सकता है, हो सकता है उसको तीस दिनों के बजाय पैंतीस दिनों बाद मिले, तो, तो उसका तो समय ख़त्म हो गया उसमें, क्योंकि उस समय दिया हुआ रहता है, निर्धारित रहता है, उस तीस दिनों के अंदर आपको योगदान करना है।
बात सही है एकदम, हाँ, परफेक्ट। हम्म हम्म। उसके बाद कोई ऑप्शन नहीं है, कोई उपाय नहीं।
नहीं, कोई ऑप्शन नहीं है।
अरे भाई ये तो क्लेम भी देखिए, एक तो सबसे पहले आप इतना मेहनत करें, उसके बाद आपको सारा कुछ डॉक्यूमेंट ले लिया जाए जो भी हो, उसके बाद सरकार जब चाहिए आपको फिर ज्वाइनिंग लेटर भेजी, वो भी डाक के माध्यम से। और डाक अगर आपके घर पर नहीं पहुंची, बाय the way आपका लोकेशन चाहे जो भी हो, आपके गांव में डाक की व्यवस्था कैसी है वो भी आप बता सकते हैं। अगर आपकी नहीं पहुंची तो गया, आप वो भी नौकरी से हाथ धो लीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। इसीलिए मेरा कहना है कि जो उन लोगों को हाथों हाथ जो है ज्वाइनिंग लेटर दिया जाए।
बताइए, इतना खराब प्र, मतलब प्रक्रिया यहाँ पर बिहार में बनाया गया है, इसके लिए मेन जिम्मेदार कौन है? इसके यहाँ की ये प्रक्रिया के मेन जिम्मेदार जो भी आप कह सकते हैं, क्योंकि आप तो इस इसमें इंटरनल पार्ट में है तो आप बता सकते हैं।
सरकार में बैठे लोग ही जो है इसके लिए जिम्मेवार हैं, शिक्षा विभाग जिम्मेवार है।
अच्छा।
हम शिक्षा मंत्री से भी दरख्वास्त करेंगे कि उन्हें हाथों हाथ ज्वाइनिंग लेटर दिया जाए।
हम्म। हम्म। तो एक चीज़ और बताइए, जैसे माने कि जो बच्चे को अभी ज्वाइनिंग हो जाएगा उसको कितना मिलेगा पैसा, कितना मिलेगा इनकम, मतलब जो भी उसका पे होगा, पे मतलब पे बेसिक बेसिक पे क्या होगा, उसके बाद और भी जो भी कुछ टोटल कितना मिलेगा उस बच्चे को?
सरकार ने एक विभागीय संकल्प संख्या नया जो है जारी किया है और उसके अकॉर्डिंग जो है सरकार ने जो है अभी जो भी शिक्षक बहाल होंगे उनका ग्रेड पे जीरो रहेगा, शून्य।
हम्म। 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 अच्छा।
लेकिन उन्हें जो है एंट्री पे के पहला लेवल में पंद्रह हज़ार तीन सौ अस्सी रुपया बेसिक, जिसको मूल वेतन कहते हैं, वो मिलेगा।
हम्म। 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 अच्छा।
उस पर डीए महंगाई भत्ता जिसको कहते हैं, हाँ, उसको जोड़ के महंगाई भत्ता अभी इकतीस परसेंट राज्य सरकार ने निर्धारित किया है।
अच्छा, उसी पर डिसाइड किया जाता है। हम्म। जो अच्छा।
उसके बाद उस पर जो है एच आर ए होता है, हाउस रेंट जिसको कहते हैं, और उस पर एक हज़ार मेडिकल, ये कुल जोड़कर बाईस से तेईस हज़ार रुपया शिक्षकों को प्राप्त होगा।
हम्म। अच्छा। अच्छा। अभी मिलेगा। बताइए, इतनी मेहनत, सालों की मेहनत, पढ़ाए लिखाए, उसके बाद इतना लड़ाई, उतना प्रोटेस्ट, उसके बाद उसको ज्वाइनिंग मिलेगा, वो भी उसके बाद ज्वाइनिंग लेटर जो भी आएगा इतना खतरनाक प्रणाली से आएगा। उसके बाद अगर माना कि बाई चांस उसको नौकरी हो गया, ये उसके बाद कितना पैसा मिलेगा? बाईस हज़ार कितना मिलेगा टोटल? बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस से तेईस हज़ार के आसपास मिलेगा।
तकरीबन बाईस से तेईस हज़ार रुपया मिलेगा।
अगर नया कोई बच्चा है और आपसे अगर कोई सजेशन ले जो क्या मैं शिक्षक बनूं, बिहार टीचर के मैं शिक्षक बनना चाहता हूं, क्या आप उसे सजेस्ट करिएगा हाँ तुम बिहार टीचर बन जाओ, ये करो वो करो, तो बिहार टीचर बनने के लायक हो सकते हो, या बिहार टीचर भी एक अच्छा ऑप्शन है तुम्हारे करियर में, अगर तुम आप करिएगा कि नहीं सजेस्ट उस बच्चे को?
देखिए, निर्णय लेना तो उसका स्वयं का काम है कि जो है हम किस पेशे में जाएं।
हाँ। हाँ।
शिक्षक बनना गर्व की बात है। मैं एक शिक्षक हूँ और मुझे गर्व है कि मैं एक शिक्षक हूँ, लेकिन वो उसका स्वयं का निर्णय होना चाहिए।
हम्म।
लेकिन अभी हाल फिलहाल का जो नियोजन प्रक्रिया अपनाई जा रही है, तो मैं किसी को सजेस्ट नहीं करूँगा कि जो है ये शिक्षक पेशे में जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि इसमें जो है एक तो जो है बहुत ही पेचीदा जो है प्रणाली अपनाई जाती है नियोजन के लिए, और उसमें भी वेतन के लिए कभी कभी छः से आठ आठ महीने तक जो है इंतज़ार करना पड़ता है।
हम्म। अच्छा।
अभी हम लोगों का भी दो से तीन माह का वेतन अभी नहीं दिया गया है।
नहीं दिया है।
पंद्रह प्रतिशत प्रतिशत वेतन वृद्धि की जो चल रही है उसके कारण भी जो है अभी एक माह और विलम्ब होने का है समय लगेगा।
हम्म। अच्छा।
हो सकता है होली जैसे पर्व में भी जो है शिक्षकों को खाली हाथ रहना पड़े वेतन के लिए।
हम्म। अच्छा, वेतन के लिए भी यहाँ पे एक तो बीस बाईस हज़ार रुपया जो भी मिले आपको, उसके बाद फिर क्या होगा, वेतन के लिए सात महीना आठ महीना छः महीना ऐसे करके आप वेट करिए, आकर के एक ही बार में आपको पैसा मिलेगा। अब बताइए ये कितना खतरनाक प्रणाली है।
जी बिल्कुल।
अब एक तो पहले आप इतना कम पैसा दे रहे हैं, उसके ऊपर में आप इतना इतना दिन रुका रहे थे, घर परिवार कैसे चलेगा शिक्षक का?
आज तक तो हमारा घर कर्ज से ही चलते रहा है, आगे भी वही लग रहा है कि चलेगा कर्ज से ही। और नए जो शिक्षक अभी बहाल होके आएंगे उनको में भी हो सकता है कि साल भर भी इंतज़ार करना पड़े पहला वेतन के लिए, क्योंकि सरकार ने कहा है क्या कि जब तक हम उनके सर्टिफिकेट को जांच नहीं लेंगे अच्छी तरह से, तब तक जो है उनको वेतन रिलीज नहीं करेंगे।
हम्म हम्म। अच्छा। वाह, बहुत खतरनाक बात है। अगर माने कि कोई काम कर रहा है साल तक, उसको पैसा नहीं दीजिएगा कैसे?
जी बिल्कुल, जब हम भी योगदान किए थे शिक्षक पेशे में तो नवंबर में योगदान किए थे 2013 में, और हमको पहला वेतन जुलाई 2014 में मिला था, लगभग नौ महीने के बाद
अच्छा। अच्छा। आप नव आप नवंबर में ज्वाइन किए, आपको जुलाई 2014 में मिला,
वेतन मिला था पहली बार।
मतलब नौ महीना बाद आपको मिला। उस दिन उस समय बीच में कैसे सरवाइव किया अपने आप को?
कर्ज लेके, अभी हम बताए कि जैसा कि चल रहा है कर्ज लेके ही चलता है हम लोगों का घर।
और फिर नौ महीना मतलब फिर ड्यूज पेमेंट करिए पूरा, और फिर आगे नौ महीना तक खाइए, फिर कर्ज लेकर के फिर ऐसे चले।
हाँ जी। नहीं ऐसा तो नहीं है, अब जो है बहुत जो है सुधार हुआ है वेतन भुगतान में, और जो है लेकिन किसी किसी ज़िले में जो है अभी अक्टूबर तक का ही वेतन भुगतान हुआ है, नवंबर से बाकी है।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
किसी ज़िले में दिसंबर तक भुगतान हो गया है, जनवरी का बाकी है और फरवरी का आ जाएगा तो वो भी बाकी रहेगा। लेकिन अन्य ज़िलों से सूचना यही है कि जो है दिसंबर तक का भुगतान हो गया है।
अब देखिए आप, एक तो शिक्षा व्यवस्था हमारी कैसी है, कैसा स्कूल की व्यवस्था है, और शिक्षक को किस तरह से हमारे बिहार में इज्जत किया जाता है, आप इसको इज्जत कहिए, कैसे इज्जत किया जाता है हमारे सरकार के द्वारा, आप ये देखिए। उसका आपको आ, सामने मैं दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। हमारे साथ हमारे साथ ये जुड़े हैं उदय जी हैं, वो बता रहे हैं आपको कैसा शिक्षक को, शिक्षक किस तरह से रहते हैं, कैसा उनका जीवन चलता है, कैसा उनका जीवन यापन के लिए जो पैसे होते हैं या किस तरह से वो पैसे को जमा करते हैं, ये सब आप हमारे सामने में भी आप देख सकते हैं। और भी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जैसे जो भी एक बार शिक्षक बन गए, जैसे माना कि मैं अगर नवादा जिला का हूँ और मुझे हो गया मधुबनी जिला में ज्वाइनिंग, तो वो शिक्षक को अगर माना कि ट्रांसफ़र करने की इच्छा हुई एक जगह से दूसरे जगह, तो वो क्या करेंगे?
अभी सरकार
क्या उसका प्रावधान है कि नहीं?
पहले तो नहीं था, लेकिन अभी सरकार ने कहा है कि जो है हम स्थानांतरण की सुविधा देंगे, लेकिन विकलांग और महिला शिक्षकों तक ही जो है स्थानांतरण की सुविधा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सामान्य शिक्षकों के लिए जो है स्थानांतरण का मांग रखा गया है।
हम्म।
इसके लिए हमारे शिक्षक बंधु कोर्ट भी गए हैं।
हम्म।
कोर्ट ने भी कहा है सरकार को कि इन्हें भी जो है लाभ दिया जाए, लेकिन अभी तक सरकार ने एक सॉफ्टवेयर बनाया है कि हाँ उस सॉफ्टवेयर में ही जो है उस पर आवेदन आप लोगों को दिया देना है और सॉफ्टवेयर ही बताएगा कि किस ज़िले में जो है जगह खाली है, रिक्ति है, और उस ज़िले में उनका स्थानांतरण किया जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अभी इसमें बहुत विलंब है।
अच्छा।
सरकार ने इसको जो है ठंडे बस्ते में डाल रखा है।
अच्छा।
Thanks for watching Rebel News India. Stay tuned for more updates. Don't forget to like, share and subscribe.